कंगना रनौत ने आखिरकार 50 सालों के इतिहास को बदल ही दिया। दरअसल कल कंगना रनौत लाल किले के साथ लगते मैदान में लव कुश रामलीला देखने के लिए पहुँची थी और अंत में उन्होंने रावण का दहन भी किया। और 50 सालों में यह पहली बार हुआ जब लव कुश रामलीला के अंत में किसी महिला ने रावण का दहन किया हो। अभिनेत्री कंगना रनौत ने विजयदशमी के दिन मंगलवार को लाल किले से लगे मैदान में आयोजित दिल्ली की प्रसिद्ध लवकुश रामलीला में रावण के पुतले का दहन किया। लेकिन रावण का ये पुतला मुख्य अतिथि कंगना रनौत के आग लगाए जाने से पहले ही ज़मीन पर गिर गया। इससे पहले कि रनौत तीर चलाकर आग लगा सके, पुतले को दोबारा खड़ा करना पड़ा। रनौत से पहले रावण दहन के नाम से जानी जाने वाली ये रस्म दशहरे की सबसे महत्वपूर्ण रस्मों में से एक मानी जाती है। विशेष रूप से दिल्ली की लवकुश रामलीला समिति के अध्यक्ष के मुताबिक। ये पहली बार था कि जब किसी महिला ने आयोजन के 50 साल के इतिहास में रावण के पुतले को आग लगाई। इस कार्यक्रम में दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल और उपराज्यपाल वीके सक्सेना भी शामिल हुए। कंगना रनौत ने तीर चलाकर रावण के पुतले पर आग लगाई और जय श्री राम का उद्घोष किया। अभिनेत्री की एक झलक पाने के लिए बड़ी संख्या में महिलाएँ समेत सैकड़ों लोग कार्यक्रम स्थल पर एकत्र थे। दिल्ली की लवकुश रामलीला समिति के अध्यक्ष अर्जुन सिंह ने कहा कि लाल किले पर हर साल आयोजित होने वाले कार्यक्रम के 50 साल के इतिहास में ये पहली बार है कि किसी महिला ने रावण के पुतले को आग लगाई है। कार्यक्रम में रनौत ने अपनी फ़िल्म तेजस का भी प्रचार किया, जो 27 अक्टूबर को रिलीज़ होने वाली है। उन्होंने कहा कि ये फ़िल्म भारतीय सैनिकों के कठिन जीवन पर आधारित है। अभिनेत्री ने कहा कि ये फ़िल्म दिखाएगी कि कैसे हमारे भारतीय सैनिक हमारी रक्षा करते हैं और अपनी जान देने से जरा भी नहीं हिचकते।